Hello everyone, welcome back to the live session. Uh, so on financial accounting we are here. So I think all of you might be excited for this live session. और uh, आपका कल जो पेपर होने वाला है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और बहुत सारी चीजें मैं आपको आज बताने वाला हूँ जिसके बेसिस पे आपके सिली मिस्टेक्स जो पेपर में होते हैं वो नहीं होंगे। हम सारे चैप्टर्स को रिवाइज करने वाले हैं, तो I hope कि all of you are very much excited. अगर आप एक्साइटेड है तो एक बार कमेंट सेक्शन में आप टाइप करें आपका नाम एंड एक्साइटेड के लिए आप टाइप करें ई। तो अगर आप एक्साइटेड है तो नाम और ई टाइप करें so that I can understand
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
and I can see all your comments. Let me see the comments who all are commenting. तो एक बार मैं कमेंट को देख लेता हूँ सो that मुझे भी पता चले how much excited you all are for the live session which we are going to have today. तो let us see how many students are commenting. जितने भी स्टूडेंट्स कमेंट करेंगे उससे मुझे पता चलेगा एग्जैक्टली कि आप सभी लोग एक्साइटेड है फॉर टुडे सेशन। सो बहुत सारी चीजें आपने पढ़ ली है, बहुत सारी चीजें आपको बतानी है एंड uh, बहुत सारी चीजें ऐसी है जो आपको आपके पेपर में नहीं करनी है, वो भी सारी चीजों के बारे में आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। सारे चैप्टर्स के बेसिक्स को डिस्कस करेंगे, सारे चैप्टर्स के जो सिली मिस्टेक्स होते हैं आपको एक ओवरऑल आपको आज जो आप लाइव सेशन अटेंड करोगे उसका आपको कहीं ना कहीं बेनिफिट नेक्स्ट पेपर जो आपका कल पेपर होने वाला है उसमें हंड्रेड परसेंट होगा। तो बने रहे, अपने फ्रेंड्स में इस लिंक को, को शेयर करें सो that uh, देखो सभी लोगों को ये बेनिफिट मिलना चाहिए। आपके जितने भी फ्रेंड्स होंगे वो सारे ग्रुप्स में जो TYBCOM के ग्रुप्स है, आपके जो ग्रुप्स है उस सारे ग्रुप्स में ये लिंक को एक बार शेयर कर ले सो that हाँ सभी बच्चों को इसका बेनिफिट मिल पाए। और अगर उसको बेनिफिट मिलेगा तो मुझे लगेगा कि जितना भी मैंने आज आपके लिए लाइव सेशन लिया है वो सम और द अदर पार्ट आपके कुछ सक्सेस में थोड़ा सा कॉन्ट्रीब्यूशन LAST MINUTE REVISION का हुआ है। सो FINANCIAL ACCOUNTING कल का पेपर, टेंस क्लाइमेट, बहुत सारे बच्चे डरे हुए हैं, कुछ बच्चों को लग रहा है पता नहीं कैसे आएगा कल का पेपर, किस तरीके से हमारा पेपर जाएगा, और uh, सारे बातों के बारे में हम डिस्कस करेंगे एंड एग्जैक्टली कुछ चीजें आपको बताऊंगा कि जो जो आपको हर चैप्टर वाइज ध्यान देनी है। तो before I begin the session let me see how many students have joined this live session. चलो जल्दी जल्दी सब लोगों को आने दो, नोटिफिकेशंस तो सबके पास गया है एंड uh, जल्द से जल्द स्टार्ट करेंगे, टाइम पास नहीं करना है हमको because कल का पेपर आपको काफी अच्छी तरीके से जाए। और आपको एक ध्यान रखना है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, कि कल भी शाम को छह बजे आपको कॉस्टिंग का ऐसा ही लाइव सेशन के लिए टाइम पे आ जाना है। तो कल छह बजे हम कॉस्टिंग का लाइव सेशन लेने वाले हैं। तो कॉस्टिंग के लाइव सेशन के लिए कल आप सभी को यहाँ पे इसी टाइम पे इसी चैनल पे आना है। तो अगर आपको ये सेशन अटेंड करने के बाद लगता है कि सेशन वर्थ था तो ही subscribe करें। मैं आपको अभी नहीं कहूँगा कि आप subscribe कर ले, लेकिन इसी टाइम पे इस चैनल पे आप आएँगे तो that will be very much easy for you to remember कि किस तरीके से हमको फोकस करना है, कौन से चीजों के ऊपर हमको फोकस करना है। तो before I begin today session एक दो मिनट में स्टार्ट करता हूँ। Last minute revision with RSM का एक ऐप अवेलेबल है प्ले स्टोर में, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर ले। और डाउनलोड करने के बाद उसमें एक uh, छोटा सा एक कोर्स डाला है मैंने, छोटा सा कोर्स इन द सेंस, उसमें आपको एक टाइम मैनेजमेंट कल के पेपर के लिए कैसे करना है। अगर ये पूरा सेशन आप अटेंड करें उसके बाद अगर आपको लगता है कि मेरा स्पीड कम है, किस तरीके से टाइम मैनेजमेंट करना है वो अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है या कैसे कौन से क्वेश्चंस को पहले अटेम्प्ट करना है, तो प्ले स्टोर पे जाइए, Last Minute Revision का ऐप डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और वहाँ पे जाके आ, उस कोर्स में एनरोल्ड हो जाए। एक दो, एक ही वीडियो वहाँ पे आपको मिलेगा, लेकिन कॉस्ट मैंने सिर्फ टेन रुपीज रखा है ताकि सभी लोग इसमें एनरोल कर पाए। जिनको भी लगता है टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है कल के पेपर में, वो आप वहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारी बातें कर ली, बहुत सारे बच्चे आ गए हैं, चलो शुरू करते हैं आज का session. I welcome you for this live session and I hope कि आप सभी का पेपर कल का बहुत अच्छी तरीके से जाए, आपको सारे क्वेश्चंस अच्छी तरीके से सॉल्व करने आए। तो हम अभी सबसे पहली बातें जो Financial Accounting के बारे में करेंगे, उसके बाद मैं स्क्रीन शेयर करूँगा, उसके बाद चैप्टर वाइज रिवीजन भी हम करेंगे। अब देखो, Financial Accounting की अगर हम बात करें तो Financial Accounting में आपके जो टॉपिक्स है, number first topic is investment accounting, number second topic is internal reconstruction, number third topic is the final accounts and number fourth topic is buyback. ये चार आपके प्रैक्टिकल टॉपिक्स है और इसके साथ अगर हम देखें तो एक थ्योरेटिकल टॉपिक भी है, एथिकल इश्यूज वाला, एथिक्स का, उसके ऊपर आपको theory questions, answer in brief, answer in short, जो शॉर्ट नोट्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वहाँ पे पूछे जाएँगे। तो हम एक ओवरऑल डिस्कशन करेंगे। I hope कि आप सभी लोगों ने सारे चैप्टर्स प्रॉपरली पढ़ लिए होंगे, तो वो पढ़ने के बाद आपको ये सारे आज का जो सेशन है वो काफी हेल्पफुल हो जाएगा। तो अगर हम सबसे पहली बात करें, टॉपिक नंबर वन, पहली बात हम करें कौन सा क्वेश्चन कब अटेम्प्ट करना है उसके लिए आपको ऐप में मिल जाएगा। हम सिर्फ टॉपिक वाइज डिस्कस कर लेते हैं ताकि वीडियो लेंदी बना हो, लाइव सेशन ज्यादा लेंदी ना हो और आपका टाइम वेस्ट ना हो। फिर मैं स्क्रीन शेयर करके भी आपको टॉपिक रिवाइज करवाता हूँ। पहले आप ध्यान से समझ लेना और जो जो पॉइंट्स आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं वो नोट डाउन कर लो। अगर हम टॉपिक नंबर वन की बात करें, that is investment accounting. ठीक है, अभी इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग है तो देखो एग्जामिनर की साइकोलॉजी समझो, एग्जामिनर किस तरीके से पेपर में क्वेश्चंस डाल सकता है।
तो अगर आपने इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग ध्यान से पढ़ा है, मैं आपको प्रॉपरली रिवाइज करवाऊंगा चैप्टर वाइज, हम स्क्रीन पे पूरा मैं आपको डिटेल बताऊंगा। पहले आप सिर्फ एक ओवरव्यू ले लेते हैं सारे टॉपिक्स का, ताकि आपको ओवरव्यू आ जाए। तो अगर हम इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग की बात करें तो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग में जो सबसे पहला लेवल है आपका, that is related with the debentures या बॉन्ड्स, जिसमें आपने बहुत सारे क्वेश्चंस किए होंगे और मैंने काफी सारे वीडियोस भी आपको दिए थे। Uh, उसमें आपका फर्स्ट पार्ट आता है एक्स इंटरेस्ट का एंड कम इंटरेस्ट का, राइट। तो एक्स इंटरेस्ट है और कम इंटरेस्ट है। एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट की अगर हम बात करें तो एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट से रिलेटेड आपको क्वेश्चंस जो पूछे जाएंगे उसमें जैसे कि दो परचेज आएगा तो दो परचेज में एक में एक्स इंटरेस्ट हो सकता है, एक में कम इंटरेस्ट हो सकता है। मतलब एग्जामिनर ने आपका दोनों नॉलेज टेस्ट कर लिया परचेज में। सेल में भी ऐसा ही हो सकता है, एक एक्स इंटरेस्ट आएगा, एक कम इंटरेस्ट आएगा। जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए थे उसमें आपको ये सारी चीजें देखने मिली होगी। उसके बाद अगर हम देखें तो जो डिबेंचर्स या बॉन्ड्स वाले क्वेश्चंस होते हैं उसमें और एक लेवल कभी-कभी पूछा गया है and that is market value आपको दिया जाता है। तो whenever market value is given in the question, what we are doing, हम लोग लास्ट में फिर कॉस्ट और market price whichever is less करके कंसिडर करते हैं। मैं ये समझ रहा हूं कि आपकी सारी चीजें रिवाइज हुई है, अगर हुई है तो ये जो भी मैं बातें कर रहा हूं वो आपको समझ में आती होगी। सो, क्या है हमारा इन्वेस्टमेंट में, डिबेंचर्स हो या बॉन्ड्स हो, डिबेंचर्स और बॉन्ड्स अगर रहेगा तो एक्स इंटरेस्ट और कम इंटरेस्ट, मतलब आपको एक्स इंटरेस्ट के दो ट्रांजैक्शंस, एक्स इंटरेस्ट के दो ट्रांजैक्शंस, एक परचेज में एक सेल में, और कम इंटरेस्ट के दो ट्रांजैक्शंस एक परचेज में और सेल्स में। ऐसा ओवरऑल एग्जामिनर का साइकोलॉजी है क्वेश्चंस पूछने का। फिर उसमें मार्केट वैल्यू का एक कंसेप्ट है, वो भी आप रिवाइज कर लेना, बिकॉज मार्केट वैल्यू का कंसेप्ट अगर आया तो आपको क्या मार्केट वैल्यू के कंसेप्ट में से जो लास्ट में हम कैलकुलेट करते हैं विच एवर इज लेस का, वो आपको सही हो जाएगा अगर आपने वो मार्केट वैल्यू का कंसेप्ट अगर ध्यान से पढ़ा होगा तो, अदरवाइज फिर कंफ्यूजन होगा। ये आपको ध्यान रखना है। फिर उसके बाद जो उसमें आप प्रॉफिट और लॉस को कैलकुलेट करते हैं तो उसका एक बेसिक फंडा है। अगर प्रॉफिट आता है तो हम जो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग का लेजर बनाते हैं उसके डेबिट साइड लिखते हैं, और अगर लॉस आता है तो इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग के लेजर में क्रेडिट साइड लिखते हैं बाय प्रॉफिट एंड लॉस, और हम सिर्फ कॉस्ट कॉलम में ही उसको प्रेजेंट करते हैं। Either it is a loss we will be posting in the cost column on the credit side, and if it is a profit we will be posting on the debit side in the cost column. यही बेस था। कैलकुलेशंस कैसे करना है, क्या करना है, वो आप ऑलरेडी जानते हो, ठीक है। तो हम अभी कौन से पॉइंट में कितने वर्किंग नोट्स बनाते हैं वो सारी चीजें भी वन बाय वन डिस्कस करेंगे जब मैं स्क्रीन शेयर करूंगा। पहले एक ओवरव्यू ले लेते हैं।
तो अगर हम इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग की बात करें तो हमारे पास सबसे पहला जो लेवल हमने डिस्कस किया दैट इज डिबेंचर्स। हमारा जो सेकेंड लेवल है that is called as the shares type. तो शेयर्स की अगर हम बात करें तो शेयर्स के टाइप में आपको नॉर्मल पार्ट आते हैं शेयर्स के टाइप में, जो मैंने आपको लेवल बताई है, जो हमने सॉल्व भी की है। ओपनिंग बैलेंस आता है, परचेज आता है, बोनस शेयर्स आता है, राइट शेयर्स आता है, डिविडेंड आता है और सेल आता है। इन छह पॉइंट्स को छोड़ के शेयर्स वाले वैरायटी में और कुछ नहीं आएगा, बिकॉज इतने ही पॉइंट्स है। फिर उसमें आपको कंफ्यूजन होता है, कभी-कभी राइट शेयर्स में बोला जाता है this percentage is subscribe, this percentage is sold, तो वो सारी चीजों के लिए आपको कैलकुलेशन थोड़े करने पड़ेंगे। बोनस शेयर्स के लिए आपको रेशियोज दिए जाते हैं। डिविडेंड में भी दो टाइप के डिविडेंड्स आते हैं, एक आपका रहता है प्री एक्विजिशन डिविडेंड और एक होता है आपका नॉर्मल डिविडेंड। तो प्री एक्विजिशन डिविडेंड हम कॉस्ट कॉलम में लिखते हैं और जो नॉर्मल डिविडेंड है वो हम डिविडेंड कॉलम में लिखते हैं। ये उसके बेसिक्स है। आई होप कि आपको ये बेसिक्स ऑलरेडी पता है और आपने इसके पहले बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, तो फिर प्रॉब्लम्स फेस आपको नहीं होगा। और अगर आपने अभी भी कुछ बच्चे ऐसे हैं, ध्यान से सुनना, जो लोगों को Financial Accounting में डर लग रहा है, जो लोगों को ऐसे लग रहा है कि Financial Accounting कल मेरा पेपर कैसे जाएगा, मैंने कुछ भी प्रिपरेशंस नहीं किया है, तो प्लेलिस्ट में जाइए। प्लेलिस्ट में मैंने हर चैप्टर का वीडियो बना के रखा है, वो भी देख के गए तो भी पासिंग मार्क्स मिल जाएगा। वो भी देख के गए मतलब वो सारे वीडियोस में क्या है, नंबर अभी एग्जाम में क्या है वो ही नंबर नहीं आने वाले, नंबर चेंज हो जाएंगे, लेकिन लेवल्स वैरायटीज उसी में से रिलेट करेगी। ठीक है, अकाउंट्स में तो क्या नंबर सेम आते नहीं है, लेकिन रिलेटेड वैरायटीज उसी से रिलेटेड एग्जामिनर पूछे, पूछ सकता है आपको। तो आपको आई होप कि ये इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग का जो लेवल है या जो पॉइंट है वो हमने जो डिस्कस किया, अभी कैसे वर्किंग नोट क्या बनाने का वो सारी चीजें ऑन स्क्रीन डिस्कस करेंगे जब मैं स्क्रीन शेयर करूंगा। जो हमारा सेकेंड टॉपिक है दैट इज इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की अगर बात करें तो students find this chapter little bit difficult, लेकिन इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन जो टॉपिक है उसमें एक तो आपको जर्नल एंट्रीज है, दूसरा आपके लिए कैपिटल रिडक्शन अकाउंट का लेजर है, और तीसरा कंप्लीट बैलेंस शीट है या फिर नोट्स टू अकाउंट्स है। कभी-कभी share capital, reserves and surplus and cash and cash equivalents का नोट्स भी पूछते हैं, कभी कंप्लीट बैलेंस शीट भी पूछते हैं। तो little bit time consuming topic है, सॉल्व करने के लिए थोड़ा सा टाइम जाएगा, तो इसीलिए ये टॉपिक को कितना टाइम लगना चाहिए, कौन सा टॉपिक कितने टाइम में होना चाहिए ताकि आपके 180 मिनट्स में पेपर होगा, ऐप में अवेलेबल है, वहां पे जाके आप देख सकते हैं। तो अगर हम इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की बात करें तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में कुछ ऐसे एडजस्टमेंट्स है वो कॉमन है, वो मैं बताऊंगा आगे आपको, वो आपके पेपर में आते ही है और आने ही वाले, बिकॉज एग्जामिनर कोई भी इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का क्वेश्चन पूछे वो कुछ कॉमन एडजस्टमेंट्स है वो तो आएगी, अगर वो पढ़ लिए तो एटलीस्ट आपको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में से जो कॉमन एडजस्टमेंट्स है उसके तो मार्क्स मिलेंगे। तो that is the second topic. तो सेकंड टॉपिक है हमारा इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, उसमें किस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं। नंबर फर्स्ट, journal entry, number second capital reduction का ledger, and number third is your balance sheet. तो that will be the topic number second. Uh, let us move toward the third topic. I hope कि this much is clear to everyone. I just, uh, need to check your comment so that I can get feedback. Is this clear everyone? Uh, is this clear everyone? एक बार जरा चैट सेक्शन में कमेंट करें। यस, चलो सबके कमेंट्स तो आ रहे हैं मुझे। वेरी गुड, वेरी गुड, चलो बढ़िया है। Everyone is commenting and you are understanding whatever I am saying. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं फिर। Uh, सो अगर हम, uh, नेक्स्ट पॉइंट में जाए, uh, सो दो टॉपिक्स के बारे में एक ओवरव्यू दे दिया मैंने आपको। Number first is the investments accounting, number second is the internal reconstruction. Now let us move towards the third topic, which is one of the favourite topic of all the students if you are knowing this, and the third topic is called as buyback. तो बायबैक आप सभी को पता है, बायबैक में दो टाइप के लेवल्स है। एक, अगर आपको क्वेश्चन में ऑफर प्राइस दिया होगा, तो अगर आपको क्वेश्चन में ऑफर प्राइस दिया है तो वो एक लेवल हो गया। दूसरा लेवल है अगर आपको क्वेश्चन में ऑफर प्राइस नहीं दिया होगा। मैं सारे जर्नल एंट्रीज रिवाइज करवाऊंगा, कितनी मैक्सिमम एंट्रीज आएंगी वो भी बताऊंगा, तो लास्ट तक बने रहे, आपका सब कुछ रिवाइज होने वाला है। सो बायबैक में हमारे पास दो टाइप के लेवल्स है, एक ऑफर प्राइस दिया है, दूसरा ऑफर प्राइस नहीं दिया है। अब बायबैक में हमें क्या-क्या टाइप के पार्ट्स पूछ सकते हैं। एक तो हमें जर्नल एंट्री पूछ सकते हैं, दूसरा हमें बैलेंस शीट पूछ सकते हैं। यहाँ पे आपको नोट्स टू अकाउंट्स भी आ सकता है या यहाँ पे आपको कंप्लीट बैलेंस शीट भी आ सकता है। नोट्स टू अकाउंट्स की अगर हम बात करें तो you will be ask share capital का working note, you will be ask reserve and surplus का working note, and number third you will be ask the balance sheet का वर्किंग नोट। तो, अ, बैलेंस शीट मतलब कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स का। तो ऐसे तीन पॉइंट्स आपको पूछे जा सकते हैं इन केस ऑफ बायबैक, या फिर कंप्लीट बैलेंस शीट भी पूछा जा सकता है, तो वो भी एक बार रिवाइज कर ले। देखो सभी के लिए बैलेंस शीट एक ही है, फॉर्मेट तो एक ही रहेगा आपका वर्टिकल, अ, बैलेंस शीट का। सो ये है हमारा तीसरा topic, and that third topic is related with your, uh, buyback of shares. So this three topics I hope कि जो मैंने अभी तक आपको ओवरव्यू दिया है वो क्लियर है। और इसके बाद हमारा जो मेजर टॉपिक आता है चैप्टर नंबर 4, जो टॉपिक बहुत सारे बच्चों को डिफिकल्ट लगता है, बहुत सारे बच्चों को ये टॉपिक बहुत लेंदी लगता है, बहुत सारे बच्चे छो-, सोच के जाते हैं कि फाइनल अकाउंट्स में ऑप्शंस में, अ, डालूंगा या फाइनल अकाउंट्स में पेपर में सॉल्व नहीं करूंगा। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो अगर मैं मेरे साइड से बताऊं तो ये तीनों टॉपिक से सबसे सिंपल टॉपिक फाइनल अकाउंट है। सिर्फ फाइनल अकाउंट एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको टाइम ज्यादा लगता है, लेकिन फाइनल अकाउंट से एक ऐसा टॉपिक नहीं है जिसमें आपको कुछ कैलकुलेशंस करने हैं। The reason final accounts we have studied from 11th standard, तो आपने 11वीं से फाइनल अकाउंट्स पढ़ा है, 11, 12th, F Y, S Y, now it's T Y. तो every year since you are learning final accounts it is not difficult, we already know where to post debtors, where to post creditors, where to post the assets, where to post the liabilities, all the points we are already knowing. सिर्फ यहाँ पे हमको एक्स्ट्रा क्या करना है, यहाँ पे हमको कौन सा पॉइंट्स कौन से हेड में जाएगा वो सीखना था। आई होप कि आपने फाइनल अकाउंट्स ऑलरेडी सीखा होगा। फाइनल अकाउंट्स में दो टाइप के, अ, पॉइंट्स आपको पेपर में पूछ सकते हैं। एक तो आपको ओनली प्रॉफिट एंड लॉस आ सकता है, एक तो आपको ओनली बैलेंस शीट आ सकता है, या फिर फाइनल अकाउंट्स की अगर बात करें तो दोनों कंबाइंड भी आ सकता है। देखो, जिस किसी को भी only profit and loss solve करने आता है, जिस किसी को भी ओनली बैलेंस शीट सॉल्व करने आता है, उसको दोनों सॉल्व करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम एक ही होगा जब दोनों एक साथ पूछा जाएगा, और वो प्रॉब्लम है टाइम। तो प्रॉब्लम क्या है? टाइम है। वो टाइम को कैसे मैनेज करना है, मैंने ऑलरेडी एक सेशन एक रिकॉर्ड कर लिया है और वो मैंने ऐप में डाल दिया है, तो वहां पे जाके आप, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। आ, फीस रखने का कोई इंटेंशन नहीं था, लेकिन ऐप के ऊपर जो भी मैंने डाला है उसके लिए एक नॉमिनल एकदम टेन रुपीज का फीस रखा है। मुझे वो फीस जस्ट चाहिए भी नहीं, लेकिन एक जस्ट पॉइंट है कि दस रुपया फीस रहेगा, तो जिनको जेन्युइन इंटरेस्ट है वही लोग वहां पे आके वो, अ, जो टाइम मैनेजमेंट का पार्ट है वो लेंगे। That's it. So basically if you are interested, अगर आपको लगता है आपका टाइम मैनेज होता है तो आ, आप या इतना जो भी आज मैं बता रहा हूँ वो सारी चीजें भी फॉलो करेंगे तभी भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन ऐप डाउनलोड करके रखे, आपको काफी फायदा ही मिलेगा, उसमें आपको फ्री के भी स्टडी मटेरियल बहुत सारे मिलते रहेंगे। तो फाइनल अकाउंट्स में आपको दो पार्ट याद रखना है। Number first, vertical profit and loss only if it is asked you will solve that. Vertical balance sheet only if it is asked you will solve that. But if it is asked combined and if your speed is less, do not solve, because आपको सबसे पहले वर्टिकल प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट बनाना पड़ेगा, उसके बाद आप उसके नोट्स बनाओगे, उसके बाद आप बैलेंस शीट बनाओगे, उसके बाद उसके नोट्स बनाओगे। तो ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग प्रोसीजर है और जिसके वजह से आपका पेपर इनकम्प्लीट हो सकता है। इसीलिए आपको ध्यान क्या रखना है, जब आपके पेपर में फाइनल अकाउंट सिर्फ पी एंड एल आएगा तब आप अटेम्प्ट कर लो, बैलेंस शीट आएगा तब आप अटेम्प्ट कर लो, कंबाइंड आएगा तो उसके ऑप्शन में देखो कौन सा क्वेश्चन है, अगर उसके ऑप्शन में कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको कंफर्टेबली आ रहा है तो वो सॉल्व करो। तो that is the important point. तो these are the topics actually. So investment accounting के बारे में डिस्कस कर लिया, नंबर सेकंड हमने इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के बारे में डिस्कस कर लिया। नंबर थर्ड हमने बायबैक के बारे में डिस्कस कर लिया एंड नंबर फोर्थ हमने फाइनल अकाउंट्स के बारे में भी एक ओवरव्यू ले लिया है। अब हम जाएंगे चैप्टर वाइज डिस्कस करेंगे कि हर चैप्टर में क्या-क्या चीजें हैं। लास्ट तक बने रहे, सारा टॉपिक एकदम से रिवाइज करवा दूंगा। ये भी अगर आपने ध्यान से समझ के गए तो कल जो सिली मिस्टेक्स आपका होता है वो आपका सिली मिस्टेक्स नहीं होगा। तो बने रहे, लास्ट तक देखते रहे ताकि आपके सारे चैप्टर्स के रिवीजन होते रहेंगे। अब मैं हम मेरा स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, अगर आ, सारे टॉपिक्स आपको ध्यान से देखने हैं, नोट डाउन करने हैं और उसको कल जाने से पहले एक बार रिवाइज करके जाना है। ठीक है, चलते हैं स्क्रीन पे एंड स्टार्ट करते हैं हमारा पहला topic, that is investment accounting. So let us start with our first topic to revise and that is investment accounting. ठीक है, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग ये टॉपिक नंबर वन है आपका। तो जैसे हमने ओवरव्यू लिया था उसमें हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है कि इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग में आपको एक तो डिबेंचर्स या बॉन्ड्स के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे या, या तो आपको शेयर्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर हम डिबेंचर्स या बॉन्ड्स की बात करें, फर्स्ट लेवल की बात करें, तो फर्स्ट लेवल की जो क्वेश्चंस है उसमें आपको दो कंसेप्ट के बारे में पता होना चाहिए। एक है आपका एक्स इंटरेस्ट और दूसरा कंसेप्ट होता है कम इंटरेस्ट। ठीक है, बहुत ही सिंपल चैप्टर है लेकिन थोड़ा सा प्रैक्टिस चाहिए इस टॉपिक को सॉल्व करने के लिए। जिन बच्चों ने प्रैक्टिस किया है उनको ये टॉपिक में फुल मार्क्स मिल सकते हैं। जिन्होंने प्रैक्टिस नहीं किया है, जिनको कुछ भी नहीं आता है, चैनल पे जाइए, प्लेलिस्ट में जाइए, इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग के वीडियोस मिल जाएंगे, उतना भी करके जाएंगे टॉपिक रिवाइज हो जाएगा। तो अभी हम बात करेंगे सबसे पहले परचेस के बारे में। तो you will have two transactions most probably in the question. तो दो ट्रांजैक्शन जो परचेस के होंगे, अगर परचेस की बात करें तो सबसे पहले परचेज में एक्स इंटरेस्ट का ट्रांजैक्शन होता है, राइट। तो अगर परचेज में एक्स इंटरेस्ट का ट्रांजैक्शन है और आपको ऐसा दिया है कि hundred debentures purchase at the rate ninety six ex interest, तो आपको याद क्या रखना है, हमेशा फेस वैल्यू होता है हंड्रेड। ठीक है, हंड्रेड इंटू हंड्रेड ही करना है। हंड्रेड इंटू हंड्रेड करेंगे तो टेन थाउजेंड आएगा, बराबर। हंड्रेड इंटू हंड्रेड करेंगे तो टेन थाउजेंड आएगा, ये आपका फेस वैल्यू हो गया। और हंड्रेड इंटू नाइन्टी सिक्स करेंगे तो नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आएगा, ये आपका कॉस्ट हो गया। तो whenever ex interest is given, we will not prepare any working note in the question, we will directly multiply and write the value in the cost column, that is base number one, जहां पे आपका सिली मिस्टेक होता है। दूसरा जो है कम इंटरेस्ट, कम इंटरेस्ट का अगर आपको पॉइंट आता है ऐसा ही, तो hundred debentures purchase at the rate ninety six cum interest, ऐसा अगर वर्ड आता है तो इसका मतलब ये है कि तब आप क्या करोगे, ये आपका यहाँ पे फेस वैल्यू कॉलम है, ये आपका यहाँ पे कॉस्ट कॉलम है, फॉर्मेट आपको पता है। हंड्रेड इंटू हंड्रेड करोगे तो फेस वैल्यू कॉलम में we will be writing ten thousand, hundred into ninety six करोगे और आप अगर नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड यहाँ लिखोगे तो रॉन्ग हो जाएगा। तो नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आपको वर्किंग नोट में लिखना है। इसमें से आपको इंटरेस्ट जो है वो माइनस करना है। द रीज़न, कम इंटरेस्ट का मतलब होता है इंक्लूडिंग इंटरेस्ट और एक्स इंटरेस्ट का मतलब होता है एक्सक्लूडिंग इंटरेस्ट। तो या आप क्या करोगे, इसमें से इंटरेस्ट जो भी जितने भी मंथ्स का इंटरेस्ट रहेगा वो माइनस करना है। कैसे कैलकुलेट करना है मैंने ऑलरेडी सिखा दिया है, आप जाके प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल दो सौ रुपया इंटरेस्ट आया तो आज नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में से टू हंड्रेड माइनस करोगे तो you will be getting the answer nine thousand four hundred. This will be called as cost. तो ये जो कॉस्ट है इसको आप यहाँ पे लिखोगे। तो this is the difference between purchase ex interest and cum interest. तो हम इसमें से याद क्या रख सकते हैं कि whenever we have purchase ex interest we will not prepare any working note, and whenever we have purchase cum interest then we are going to prepare a working note, and then uh, after preparing the working note whatever value comes that we will write in the format. तो ये आपको याद रखना है। आई होप कि इसके बेसिस पे आपका रिवीजन हो रहा है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करेंगे सेल के बारे में, ठीक है। सेल, अगर हम सेल की बात करें तो सेल में भी दो टाइप के ट्रांजैक्शंस आ सकते हैं। एक है आपका एक्स इंटरेस्ट और दूसरा है आपका कम इंटरेस्ट। तो आपको ध्यान रखना है सेल में जब कभी भी एक्स इंटरेस्ट आएगा तब आपको दो वर्किंग नोट्स बनाने हैं, ठीक है। और कम इंटरेस्ट जब भी आएगा तब आपको तीन वर्किंग नोट्स बनाने हैं। ये कौन से वर्किंग नोट है, क्या प्रिपेयर करना है, ये सारी चीजें मैंने ऑलरेडी सिखाई है। फिर भी एक बार आपको थोड़ा सा रिवाइज करवाता हूँ कि एक्स इंटरेस्ट की अगर बात करें तो दो वर्किंग नोट्स बनाने हैं। दो वर्किंग नोट्स कौन से बनाने हैं, एक आपको प्रिपेयर करना है calculation of weighted average price का, जो क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम ढूंढते हैं। जिन बच्चों ने पहले सेशन अटेंड किया उनको पता होगा और जिन्होंने नहीं अटेंड किया उनको भी पता होगा बिकॉज उन्होंने ऑलरेडी प्रैक्टिस कर लिया है। और सेकेंड जो होता है that we have to prepare of profit and loss. तो प्रॉफिट या लॉस को हमको कैलकुलेट करना है। हम सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट को माइनस करते हैं तो we will be getting the answer as profit और लॉस। अगर प्रॉफिट आता है तो आप इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग के डेबिट साइड लिखोगे, अगर लॉस आता है तो आप इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग के क्रेडिट साइड लिखोगे, लेकिन कॉस्ट कॉलम में लिखेंगे, ठीक है। कम इंटरेस्ट अगर आएगा तो कम इंटरेस्ट में हमको तीन वर्किंग नोट बनाने हैं। सबसे पहला वर्किंग नोट बनाना है कैलकुलेशन ऑफ सेलिंग प्राइस का, जिसमें हमें कम इंटरेस्ट का इंटरेस्ट माइनस करके जो आएगा वो सेलिंग प्राइस होगा। दूसरा हमको वही बनाना है वेटेड एवरेज कॉस्ट का या वेटेड एवरेज प्राइस का, जो आप कैलकुलेट करते थे ऊपर एक्स इंटरेस्ट में।
और तीसरा हमको प्रिपेयर करना है सेलिंग प्राइस का। तीसरा हमको प्रिपेयर करना है सेलिंग प्राइस नहीं, वेट वेट वेट, तीसरा हमको प्रिपेयर करना है प्रॉफिट एंड लॉस का। तो third working note will be profit and loss. तो आई होप कि this, uh, basics is clear to you. तो whenever we have purchase we are going to prepare, uh, working notes. If it is an ex interest, no working note. If it is a cum interest, uh, one working note. If we have sale, ex interest हो या कम इंटरेस्ट हो, वर्किंग नोट के बिना सेल होता ही नहीं। तो सेल में सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक वर्किंग नोट बनाएंगे हमारा वेटेड एवरेज प्राइस का, दूसरा वर्किंग नोट हम बनाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस का, और अगर कम इंटरेस्ट रहेगा तो ये दो वर्किंग नोट और एक एक्स्ट्रा वर्किंग नोट हमारा आएगा सेलिंग प्राइस का। तो ये है हमारा बेसिक इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग का। आई होप कि आपके इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग के बेसिक्स यहाँ से रिवाइज हुए रहेंगे। क्वेश्चन सॉल्विंग तो अभी आज हम नहीं करने वाले बिकॉज वो आपने ऑलरेडी किया होगा। अब हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक में जाते हैं, दैट इज इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। ध्यान से समझना ये टॉपिक जिनको भी डिफिकल्ट लगता है। इस टॉपिक में कुछ ऐसे एंट्रीज बताऊंगा जो आपके पेपर में कल पूछे ही जाएंगे, बिकॉज इसके बिना ये चैप्टर होगा ही नहीं। अगर हम इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन की बात करें तो इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में जो सबसे पहला एंट्री है, जो कोई भी पेपर सेटर हो, कोई भी एग्जामिनर हो, वो रहेगा रिड्यूसिंग द शेयर कैपिटल का। ठीक है, रिड्यूसिंग द शेयर कैपिटल, जो आपका शेयर कैपिटल रिड्यूस होता है, जैसे कि बोला जाता है हंड्रेड रुपीज़ का शेयर सिक्सटी बन गया, तो जो फोर्टी रहेगा वो कैपिटल रिडक्शन में जाएगा। फिर बोला जाता है टेन रुपीज़ का शेयर टू रुपीज़ बन गया, तो एट रुपीज़ का वैल्यू कैपिटल रिडक्शन में जाता है। तो ये आपको जर्नल एंट्री करके रखना है। अगर हमारा एंट्री देखे तो एंट्री होता है equity share capital to equity share capital to capital reduction, ये आपका एंट्री होता है। और कभी अगर फेस वैल्यू रिमेन अनचेंज आता है तो equity share capital to capital reduction, ये आपका एंट्री होता है। दूसरा एक पॉइंट है जो आपके क्वेश्चन में रहता ही है नॉर्मली, और वो होता है असेट्स रीवैल्यूड का। मतलब असेट्स की वैल्यू एक तो बढ़ जाती है, असेट्स की वैल्यू एक तो कम हो जाती है। बहुत ही सिंपल है, जब असेट्स की वैल्यू बढ़ जाती है तो आपको याद रखना है कैपिटल रिडक्शन क्रेडिट होगा, और जब असेट्स की वैल्यू कम हो जाती है तो आपको याद रखना है कैपिटल रिडक्शन डेबिट होगा। ठीक है, बहुत ही सिंपल कंसेप्ट बताया मैंने आपको, जिनको जर्नल एंट्री डिफिकल्ट लगता है। अगर असेट्स की वैल्यू बढ़ रही है, क्वेश्चन में असेट दिया है एक लाख और एडजस्टमेंट में असेट, असेट का वैल्यू है एक लाख बीस हजार, तो ट्वेंटी थाउजेंड से असेट की वैल्यू बढ़ रही है, इस केस में हम एंट्री करेंगे कैपिटल रिडक्शन क्रेडिट। तो जो भी असेट रहेगा, समझो लैंड है तो land account debit to capital reduction, और दोनों, दोनों अमाउंट में जो डिफरेंस है ट्वेंटी थाउजेंड का वो हम लिखेंगे।
तो ये आपका एंट्री हमेशा आपको पूछा ही जाएगा। नंबर थर्ड जो है वो भी आपको याद रखना है। एक तो आपका होता है रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस पेड, ठीक है, रिकंस्ट्रक्शन एक्सपेंसेस पेड, ये भी आपके क्वेश्चन में पूछा ही जाता है। तो इसका एंट्री बनेगा कैपिटल रिडक्शन टू बैंक, याद रख लो या बाहर कर लो। फिर नंबर फोर्थ जो होता है and that is intangible, intangible या फिर fictitious assets written off. Intangible या फिक्टिशियस असेट्स को राइट ऑफ हमको करना है। इनटैंजिबल जैसे कि goodwill, patents, copyrights, trademarks, fictitious जैसे कि preliminary expense, share issue expense, फिर advertisement suspense account, profit and loss debit balance, all these assets are to be written off. इसका तो कंफर्म एंट्री आपको आना ही चाहिए। कैपिटल रिडक्शन टू जो भी असेट्स होंगे वो नाम लिखते जाएंगे आप एक एक करके। Capital reduction account debit to सारे असेट्स। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये चार कंसेप्ट कोई भी पेपर सेटर हो सारे क्वेश्चंस में आपको देखने मिलते हैं। और इसके साथ लाइबिलिटीज का सेटलमेंट आता है, जैसे कि क्रेडिट क्रेडिटर्स ने अपना क्लेम्ड वेव्ड कर दिया, डिबेंचर होल्डर्स को हमने सेटल्ड कर दिया, प्रेफरेंस डिविडेंड हमने पेड कर दिया। वो सारे मैंने डिटेल्स में कंसेप्ट सिखाए हैं, जिनको और डिटेल में पढ़ना है प्लेलिस्ट में जाइए, वीडियो देखिए और रिवाइज हो जाएगा। तो ये है हमारा टॉपिक नंबर सेकंड, बिकॉज मैं आपको जल्दी जल्दी सारा चीज़ रिवाइज करवाना चाहता हूँ, सिंस लेंदी भी ना हो और आपका टाइम वेस्ट ना हो। ये है हमारा टॉपिक नंबर सेकंड। अब हमारे टॉपिक नंबर थर्ड में आते हैं एंड टॉपिक नंबर थर्ड है हमारा बायबैक। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत ही सिंपल टॉपिक है। इसमें आपको याद रखना है नोट्स बनाना, जो बायबैक के नोट्स बनाते हैं हम। तो पहला नोट हमारा रहता है सोर्सेस का। जितने भी आपके क्वेश्चन में सोर्सेस है वो हम यहाँ पे लेते हैं। General reserve, profit and loss, securities premium, dividend equalisation reserve. और एक याद रखना है सीआरआर वगैरह रहेगा तो नहीं लेना है, उसमें डिविजिबल और नॉन डिविजिबल प्रॉफिट होता है, तो डिविजिबल प्रॉफिट ही हम लोग इसमें कंसिडर करते हैं। फिर हम सेकेंड पॉइंट कैलकुलेट करते हैं ओन फंड्स। तो ओन फंड्स कैसे कैलकुलेट करते हैं, बहुत ही सिंपल है, equity share capital plus preference share capital plus reserves and surplus, ठीक है। इन सबको आप क्या करोगे, ऐड करोगे और ऐड करने के बाद जो भी आंसर आएगा उसका 25% ढूंढ के उसको मार्किंग बी करोगे। ये पॉइंट नंबर ए हो गया, that is sources. Sources is point number A, own funds is point number B. लेकिन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना है, यहाँ पे आपको equity share fully paid up लेना है, partly paid up equity share कभी भी बायबैक नहीं हो सकते, इसीलिए उसको हमें फुल्ली पेड अप ही लेना पड़ेगा। तो पार्टली पेड अप रहेगा तो दो जर्नल एंट्री एक्स्ट्रा से आएगा, लेकिन यहाँ पे फुल्ली पेड अप वैल्यू लेना है, 100 से मल्टीप्लाई करके यहाँ पे वैल्यू आपको लेना है।
जो तीसरा हमारा पॉइंट होता है वो होता है ओन फंड्स में से own funds minus 50% of borrowed funds. तो ओन फंड्स में से 50% ऑफ बोरोड फंड्स आपको माइनस करना है तो आपको सी पॉइंट मिल जाएगा। फिर पॉइंट नंबर फोर्थ आपको ढूंढना है 25% of equity share capital. I hope this is clear to everyone because already you have solved this, so I am going little bit fast. 25% of equity share capital ढूंढना है, फिर इसमें नंबर ऑफ शेयर्स वगैरह कैलकुलेट करना है तो आपको ये अल्फाबेट डी आ जाएगा। फिर आप क्या कैलकुलेट करोगे, फिर आप बायबैक कैलकुलेट करोगे। How to calculate buyback, A B C और डी, इन चारों में से जो छोटा अमाउंट है वो लेना है, इसको आपको डिवाइड करना है ऑफर प्राइस के साथ। अगर ऑफर प्राइस नहीं दिया है तो भी आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो कैसे कैलकुलेट करना है, मैंने प्लेलिस्ट बनाई है Financial Accounting की, वहां से जाके देख सकते हो। This is the base. तो ये बायबैक का होने के बाद अब आता है अपना क्वेश्चन जर्नल एंट्रीज का। क्या आता है, जर्नल एंट्रीज। तो how do we pass the journal entries और कितने जर्नल एंट्रीज आपके आएंगे। सबसे पहली चीज, सबसे पहली अगर आपके क्वेश्चन में पार्टली पेड अप है तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अगर पार्टली पेड अप है तो दो जर्नल एंट्रीज आपकी आएगी, टू एंट्रीज, ठीक है। पार्टली पेड अप की आपकी दो एंट्रीज आएगी। Equity share final call account debit to equity share capital, that will be entry number 1, and entry number 2 will be bank account debit to equity share final call account. जो भी आपका पार्टली पेड अप है, जो वैल्यू पेड अप नहीं हुआ है, जो डिफरेंस है वो आपको यहाँ पे लिखना है। कैसे लिखना है प्लेलिस्ट जाके देख सकते हैं तो पता चल जाएगा तुरंत, जिन्होंने ऑलरेडी रिवाइज किया है उनको पता है। फिर इसके बाद आपका सेकंड एंट्री होगा बायबैक ड्यू का। बायबैक ड्यू क्या होगा entry, equity share capital account debit, premium on buyback of equity shares account debit to equity share holders account, that is your buyback due का एंट्री। उसके बाद आपका एंट्री होगा एडजस्टिंग प्रीमियम, प्रीमियम को आपको एडजस्ट करना है, ठीक है, profit and loss general reserve कहीं से भी एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपका एंट्री होगा सीआरआर, तो सीआरआर आपको कैलकुलेट करना है। सीआरआर कहाँ से आएगा, जो ये सेकंड नंबर के एंट्री में इक्विटी शेयर कैपिटल का अमाउंट रहेगा वही आपका सीआरआर होगा। तो सीआरआर के लिए प्रोविजन करना है, जनरल रिजर्व से लो, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से लो। और आपका लास्ट एंट्री होगा सेटलमेंट का, equity share holders account debit to bank, तो सेटल्ड का एंट्री होगा लास्ट वाला। ये आपके पांच एंट्रीज मैक्सिमम होंगे। और कभी-कभी अगर आपके क्वेश्चन में इन्वेस्टमेंट सोल्ड आता है, ये ध्यान रखना, ये सिली मिस्टेक कर देगा तुम्हारा। अगर इन्वेस्टमेंट सोल्ड आता है तो और एक हम एंट्री करेंगे इन्वेस्टमेंट सोल्ड का। से फॉर एग्जांपल इन्वेस्टमेंट सोल्ड आया प्रॉफिट में, तो bank account debit to investment account to profit and loss account. ये कब आएगा, जब आपको प्रॉफिट होगा, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। और अगर आपको लॉस हुआ तो एंट्री क्या बनेगा, एंट्री बनेगा bank account debit Profit and loss account debit to investments account, दो में से एक स्टेप आएगा। लेकिन इसमें एक चीज मेजर मेजर ध्यान रखनी है, बिकॉज अगर इन्वेस्टमेंट सोल्ड का एडजस्टमेंट आया तो 90% ऑफ द स्टूडेंट्स का बायबैक रॉन्ग होने वाला है। The reason is, the reason is यहाँ पे जो भी प्रॉफिट हो या जो भी लॉस होगा, जो भी प्रॉफिट होगा या जो भी लॉस होगा, वो आपको जब आप वर्किंग नोट बनाते हो ना सोर्सेस का, वो सोर्सेस के वर्किंग नोट में जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट लिखते हो, तब अगर यहाँ पे प्रॉफिट आता है तो वहां पे आपको ऐड करना है प्रॉफिट एंड लॉस में, अगर प्रॉफिट आता है तो, और अगर लॉस आता है लॉस, तो आपको क्या करना है, लेस करना है। लॉस आया तो क्या करना है, लेस करना है। ये ध्यान रखना बायबैक में, बिकॉज ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। And if you will, uh, commit some silly mistake over here, वहां पे ऐड नहीं कर लिया तो आपका रॉन्ग हो जाएगा, पूरा बायबैक का आंसर ही गलत हो जाएगा। तो दैट इज वाई जहां पे भी आपको इन्वेस्टमेंट सोल्ड का एडजस्टमेंट दिखे वहां पे आपको ध्यान रखना है this point. I hope this is clear to everyone. If it is clear to everyone, just type in the chat section so that I can see your comments once and then I can begin with the other points. ठीक है, एक बार देख लेते हैं कमेंट्स में क्या-क्या कमेंट आपके आ रहे हैं और उसके बेसिस पे हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, चलो आप कमेंट करते रहे। आ, मैं जल्द से जल्द अगले टॉपिक में जाता हूँ। अभी अगला जो टॉपिक है आपका वो है हमारा सबका favourite topic and that is final accounts. तो मैंने जैसे आपको पहले भी बताया, फाइनल अकाउंट्स एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको सबसे पहले क्या पढ़ना है, जिसमें आपको सबसे पहले पढ़ना है फॉर्मेट। इसमें हमारे पास दो टाइप के फॉर्मेट है, एक है आपका प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट और एक है आपका बैलेंस शीट का फॉर्मेट। अब ये जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट है ये बायबैक में भी है, राइट। यही फॉर्मेट आपको बायबैक में भी करना है, यही फॉर्मेट आपको इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में भी करना है। तो बायबैक में जो फॉर्मेट था बैलेंस शीट का वो ये भी है, सेम है, आईआर में भी सेम है। सिर्फ आपको प्रॉफिट एंड लॉस का फॉर्मेट पढ़ना पड़ेगा। और ये टॉपिक जो है ये काफ़ी ईजी टॉपिक है, बिकॉज इस टॉपिक में आपको पोस्टिंग के मार्क्स मिलने वाले हैं। तो जितने भी आपके पोस्टिंग सही होंगे उतने पोस्टिंग के मार्क्स आपको इस फाइनल अकाउंट में मिलेंगे। तो फाइनल अकाउंट्स में आपको इंपॉर्टेंट क्या-क्या रिवाइज करना है, फॉर्मेट रिवाइज कर लो, पोस्टिंग पॉइंट देख लो कौन सा पॉइंट किधर जाता है, वो अगर पॉइंट्स आप याद रखोगे तो that will be very much easy for you. इसमें एक पॉइंट आता है चेंजेस इन इन्वेंट्री, उसमें आपको याद रखना है क्लोजिंग स्टॉक में से ओपनिंग स्टॉक माइनस करके लिखना है। तो क्लोजिंग स्टॉक में से ओपनिंग स्टॉक माइनस करके अगर आंसर नेगेटिव आया तो आप ब्रैकेट में लिखोगे नेगेटिव आया तो, और अगर पॉजिटिव आया तो आप ब्रैकेट में नहीं लिखोगे, डायरेक्टली लिखोगे जो भी होगा वो। बाकी सारे पॉइंट्स तो आपको पोस्टिंग वाइज ही करना है, जितने पोस्टिंग सही आएंगे उतने मार्क्स मिलेंगे, अगर पोस्टिंग गलत होंगे तो मार्क्स उसके रिलेटेड चले जाएंगे। लेकिन फाइनल अकाउंट्स में किसी को भी जीरो नहीं मिलेगा, बिकॉज जितने पोस्टिंग आप सही करोगे उतने तो मार्क्स मिलने वाले हैं। इसलिए don't worry about it, tension लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। काफ़ी अच्छा पेपर आप सभी को जाएगा, सिर्फ आप इन सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस करें। आप अगर इन सारे पॉइंट्स के ऊपर फोकस करोगे तो आप सभी का पेपर अच्छा जाएगा। पेपर ध्यान से पढ़े, पैनिक ना हो, डर के पेपर ना लिखे, इजीली क्वेश्चन सॉल्व करें। जो पेपर में आपको क्वेश्चन इजीली आ रहे हैं उसको पहले सॉल्व करें, जो नहीं आ रहे हैं उसको बाद में सॉल्व करें। पहले ही आप अगर नहीं आने वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने लग जाओगे तो एक माइंडसेट होता है हमारा, साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस आ जाएगा और फिर जो आता है वो भी भूल जाओगे। इसलिए सबसे पहले जो आ रहा है उसको सॉल्व करें, जो नहीं आ रहा है उसको आप लास्ट में सॉल्व करें, ताकि उसमें आप थोड़ा सा दिमाग चला के उसको भी प्रॉपरली सॉल्व कर सकते हैं। I hope, uh, today's session was interesting. बहुत सारा टाइम मैंने आपका ले लिया है, लेकिन आई होप कि ये आपको कल के लेक्चर में, कल के जो भी आपका एग्जाम होगा उसमें आपको फ़ायदा दे, बेनिफिट दे और इसके बेसिस पे आपके सिली मिस्टेक्स अवॉइड हो। अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कर सकते हैं आप, अपने फ्रेंड्स में इसको शेयर करें ताकि जो लोग अभी लाइव में नहीं आए वो लोग भी ज्वाइन कर सकते हैं।
सो, अभी अगर आप अभी तक बने हुए हैं तो आप जेन्युइनली इंटरेस्टेड है पढ़ने में, एंड आई होप कि आपने आज का सेशन एंजॉय किया होगा। दिस सेशन वाज प्रोडक्टिव, इसमें से आपके सारी चीजें रिवाइज हुई रहेगी। अगर रिवाइज हुई है तो अब मैं आपको कह सकता हूं तो कि सब्सक्राइब कर ले ताकि कल का जो लाइव सेशन लूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। Wish you all all the best for tomorrow's paper. आप अच्छी तरीके से परफॉर्म करके आए ताकि आपका रिजल्ट भी बहुत बढ़िया आए। Thank you very much. कल मिलते हैं शाम को 6 बजे with live session of costing. Thank you.